हेलो एब्रिवान, वेलकम टू अबर ओनलाइन प्लासेश, मैसल प्राच्मरी सर्मा, हिंदी टीचर अब प्लास वन तो बचों, आज रक्षा बंदन नहीं, रक्षा बंदन कि आपनों को धेरों सुब काम ना है तो चलिए, आज हम लोग पढ़ते हैं, रिमजीम किताब का पगड़ी का पाट पढ़ेंगे, लेसन 10 पेज नमबर 74 निकालिए देखिए लेसन 10 पगड़ी मैली पगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी इतनी रगड़ी रह गया मैल न रह गयी पगड़ी तो पगड़ी इतनी मैली हो गयी थी कि उसको साप करना जरूरी था तो उसको साप कैसे करके करा गया यानि रगड़ रगड़ कर इतना रगड़ा इतना रगड़ा गया कि मैल उसमें नहीं रह लेकिन अंत में पगड़ी भी नहीं रही यानि पगड़ी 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 मलकिन जगड़ी इतनी जगड़ी इतनी जगड़ी इतनी जगड़ी तर गया मैल और तर गई पगड़ी तो मलकिन जो है कैसी थी यानि हटी कटी और मोटी तगड़ी थी तो पगड़ी को फटा हुआ देखकर मलकिन जो है बहुत जगड़ी इतना जगड़ी इतना जगड़ी कि वो जो है मैल से भी ज्यादा जो है जितना मैल उसमें लगानी था पगड़ी में उतना ही ज्यादा वो से जो है जगड़ गई और तर गई पगड़ी यानि पगड़ी जो है क्या हो गया फट जाने के बाद जो है गुसा लगता है कि नहीं इसी तरह मलकिन को जो है गुसा आ 75 पेज में सफाई मालकिन ने मैली पगड़ी खुब रगड़ी तुम इन चीजों को किस से साप करोगे जैसे कागच रबड से बरतन साबुन से पत्ते पानी से जूते पालिस से दात दातुन और ब्रस से अब चलिए नीचे चलते हैं पगड़ी को खुब रगड़ा तो जैसे नमबर वन कागच फट जाएगा ज्यादा रगड़ने पर क्या होगा बचों फट जाएगा बरतन अबरतन को ज्यादा रगड़े गे तो क्या होगा साफ हो जाएगा नमबर तरी जूते जूते को ज़्यादा रगणेंगे तो क्या होगा चमकेंगे है ना नमबर फॉर स्वेटर स्वेटर को ज़्यादा रगणेंगे तो क्या होगा फट जाएगा नमबर फाइप में फर्स दिया है यह आपको दिया हुआ है ज्यादा रगणने पर क्या होगा चमक जाएगा तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद